हलो एंड वेलकम तो सपर्शिवानी चैनल एंड दिस इस दा क्लास ओफ कुकिंग फूद सबसे पहले हम यहां पर एक मिक्सिंग बोल लेंगे और सबसे पहले इसमें जाएगी फाइनली चॉप क्याबज यहनी कि पत्ता गोभी जिसे मैंने फाइनली चॉप कल लिया है और इसके बाद हम यहां पर फाइनली चॉप ओनियन एड करेंगे और इसके बाद यहां पर हम रफली चॉप खीरे को एड करेंगे और इसके बाद यहां पर रफली चॉप कैपसिकम एड करेंगे ग्रीन कैपसिकम मैंने यहां पर लिया है इसे एड कर लेंगे roughly chopped tomato add करेंगे और इसके बाद हम यहांपर half teaspoon salt add करेंगे half teaspoon black pepper add करेंगे और half teaspoon हम यहांपर चाट masala add करेंगे half teaspoon हम डालेंगे हापर oregano यह optional है आप चाहिए तो इसे skip कर सकते हैं half teaspoon हम डालेंगे यहांपर chili flake और अब हम सारी चीजों को अच्छे से mix करेंगे और हम इस वेजिटेबल में हाफ कप के करीब हम यहाँ पर मलाई आड़ करेंगे तमाटो केचप मिक्स करेंगे से और इसके बाद इस ब्रेट स्लाइसेज में हम बटर को अपलाए करेंगे आपचाहे तो यह से नाइब से भी कर सकते हैं इसलिए मैं स्पून से स्प्रेट करेंगे और ऐसे ही हम बाकी slices में spread कर लेंगे और इसे हम इस grill के stand में रख लेंगे क्योंकि हमें इसे microwave में sandwich को बनाना है और दूसी slices में भी ऐसे ही लगा लेंगे और इसके साथ जो हमने vegetables का mixture बनाया था उसे इसमें spread कर लेंगे कुकुंबर के slices रख देंगे ओनियन के slices भी आप रख सकते हैं और अपर स्लाइस में ग्रीन चटनी को अपलाए करेंगे आप चाहें तो यहाँ पर टोमेटो केचप अपलाए कर सकते हैं और इस स्लाइस को इसके उपर रख देंगे अगर आपके पास cheese slices हैं तो आप यहाँ पर आड़ कर सकते हैं नहीं तो यह सैंविचे ऐसे भी अच्छी लगते हैं खाने में और अब इसके उपर बटर अपलाए कर देंगे और यह सैंविचे हमारी ग्रिल होने के लिए तयार हैं इसे हम ओमन के अंदर रख देते हैं इसे grill करने के लिए हम यहाँ पर grill plus convection बटन को एक बार प्रस करेंगे और यहाँ पर 150 degree का temperature सेलेक्षा करेंगे नमबर 5 प्रस करेंगे आप देख सकते हैं 150 degree यहाँ पर सेलेक्ट हो गया है अब हम यहाँ पर 2-3 मिनिट का याँ टाइम सेट करेंगे मैं याप तीन मिनट का टाइम सेट कर देती हूँ और बीच में हम चेक कर लेंगे और जैसे ही हमाई सैंडविचे यहाँ पर कुख हो जाएंगे हम इने बाहर निकाल लेंगे स्टार्ट बटन प्रेस करेंगे और हमाई सैंडविचे यहाँ पर ग्रिल होना शुरू हो जाएंगे आप इस काम को ग्रिल मोट पर भी कर सकते हैं और ग्रिल प्रेस कन्वेक्शन मोट पर भी कर सकते हैं जैसे ही आपको सही लगे आप दोनों मोट पर इस काम को कर सकते हैं अच्छे से सिप चुकिए आप देख सकते हैं और अब मिस ब्रेट को पलट लेंगे और इसे दूसरे साइड से भी पका लेंगे और इस साइड भी बटर को अपलाइक लेंगे और अब मैसे फिर से 3 मिठ के लिए इसे हम कनेक्शन और ग्रिल मोट पर इसे हम फिर से बेक कर लेंगे इसके लोवर साइड को भी अच्छे से क्रिस्प कर लेंगे झाल झाल झाल